पश्चिम बंगाल के दारजिलिंग जिले में एक मालगाडी ने कंचन जंगा एक्सप्रेस ट्रेन को टक्कर मार दी, जिसके बाद भीशन रेल हाथसा हो गया। यह हाथसा जल पाई गुडी के पास हुआ है। पश्चिम बंगाल के मुख्य मंतरी ममता बनरजी ने इस हाथसे पर दुख चताते हुए एक्स पर पोस्ट किया है। वही रेल मंतरी अश्विनी वैशनव ने भी इस घटना को लेकर एक्स पर पोस्ट किया। उन्होंने अपने पोस्ट में लिखा, NFR जोन में दुर्भाग्यपून दुरघटना हुई है। पचाव कारे युद्ज स्तर पर जारी है। रेलवे, NDRF और SDRF मिलकर काम कर रही हैं। घायलों को अस्पताल पहुँचाया जा रहा है। वरिष्ट अधिकारी घटना स्थल पर पहुँच गए हैं। अब तक की जानकारी के अनुसार इस हाथसे में पांच लोगों की मौत हो गई है। वहीं घायलों की संख्या लगभग 30 बताई जा रही है। तारजलिंग के अतिरिक्त पुलीस अधिकशक अभीशेक रॉय ने बताया की इस हाथसे में पांच यात्रियों की मौत हो गई है। साथ ही दुरगटना में करीब 25 लोगों के घायल होने की भी जानकारी सामने आई है। आपको बता दें कि सिलीगुडी में सुबल से ही भारी बारिश का मौसम बना हुआ है। इसी कारण से बचाव कारे में भी बाधा आ रही है। जिस लाइन पर हाथसा हुआ, वह कोलकाता से सिलीगुडी तक का मुख्य रेल संपर्क मार्ग है। फिलहाल इसके चलते लंबी दूरी की रेल सेवाएं अस्थाई रूप से रोग दी गई है।